इसी बीच एक बड़ी कबर इस वक्त आ रही है आपको बताते की असद उद्दीन ओवैसी का भी इस पूरे मामले पर बड़ा बयान इस वक्त लोगों का सम्विधान में यकीन घटे का ओवैसी निका अगर इस तरीके से हट्याय करवाई जाएंगी तो देश में कानून का रा जा गया है अतीक और अश्रफ मर्डर के बाद देखिए मैंने शुरू से आप आपसे कह रहा था कि उत्तर परदेश में बीजेपी की सरकार रूल आफ लॉव के तहद सरकार को नहीं चला रही है बलके रूल बाइ गन को चला रही है और ये पिछले 2017 से जब से बीजेपी की गावर्मेंट बनी ये सिलसला चल रहा है और हर बार जब कभी हम मीडिया से बात करते थे बलके हम अपने भाशन में अपने स्पीचिस में इस बात को दोरा रहे थे मगर अफसोस इस बात का है कि आप लोग सिर्फ ये समझ रहे थे कि हम रिटरिक की तोर पर उसका इस्तेमाल कर रहे हैं हम आप लोगों को और देश के सामें आकड़े रखे कि कैसे लोगों को गोली से निशाना बनाया जा रहा है और जिससे भारत का सम्विधान में लोगों का यकीन कम होगा जिससे हमारे कोर्ट्स में जजज्ज्स में प्रॉबिग प्रॉसेक्यूटर को उनका काम करने की तो यह हुआ और हम इसका मेरे पास अलफाज नहीं है इसका कंडम करने के लिए इसकी मजम्मत करने के लिए यह जो कल का वाखिया हुआ आप बताईए मेरे को यह तो कोई ऐसा नहीं है कोई जाकर फॉरण किसी को गोली मार दिया आप उनका वेपन चलाने का तरीखा देखो आप जिस तरीखे से वो लोग आए और उनका हाथ स्टिल है एकड़म मुझे भी वेपन चलाना आता है मैं भी एक एक्सपर्ट के साथ ट्रिनिंग लिया हूँ अपनी सल्डिफेंस के लिए और जिस तरीखे से मार रहे वो लोग उनका हाथ देखे हिल नहीं रहा है उनकी न मर्डर है